आप सभी ने अपनी ज़िंदगी में गुड़ तो ज़रूर खाया होगा, है ना? वेरी गुड। और आज हम बात कर रहे हैं गुड़ के बारे में कि गुड़ को कैसे प्रयोग करके आप वात की 80, पित्त की 40 और कफ की 20 से ज़्यादा बीमारियों से बच सकते हैं। जी हाँ, ठंडियों का मौसम आ गया है और ज़्यादातर आप हर जगह पर गुड़ बनते हुए ज़रूर देखेंगे। अब गुड़ को देख के उसे खाने का भी मन होता है, क्यों ना करे, मीठा है, स्वादिष्ट है, सेहत के लिए अच्छा है। तो आज इसी गुड़ के बारे में चलिए हम जानते हैं कि आयुर्वेद क्या कहता है। गन्ने के रस को पकाते पकाते जब उसका मॉइस्चर उड़ जाता है और जो सॉलिड भाग रहता है उसे सुखाकर ही हमारे देश में गुड़ बनाया जाता है। अब हिमाचल से लेकर केरल तक हर जगह हमारे देश में गुड़ आसानी से मिल जाता है और ये एक बहुत कमाल का टॉनिक और आयुर्वेद की बहुत बड़ी दवा भी माना गया है। सबसे पहले जान लेते हैं नए गुड़ के क्या काम है। जब गुड़ नया-नया बनकर तैयार होता है या गुड़ बनने के 6-8 महीने के अंदर तक अगर उसका प्रयोग किया जाए तो यह गुड़ पचने में भारी होता है, हैवी होता है। अर्थात इस गुड़ का प्रयोग ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो कि अपने शरीर को बढ़ाना चाहते हैं, पतले हैं, शारीरिक मेहनत बहुत करते हैं और जिनकी पाचन अग्नि बहुत तेज है, जो अपने शरीर में फैट बढ़ाना चाहते हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए जो ताज़ा गुड़ मिलता है, अर्थात ठंडियों में अभी जो ताज़ा गुड़ मिलेगा वो खाना उनके लिए ज़्यादा स्वस्थप्रद है। तो इस गुड़ का वो कई तरह से प्रयोग अपने खान पान में कर सकते हैं। ताज़ा गुड़ शरीर बढ़ाने वालों के लिए बहुत अच्छा है। ताज़े गुड़ के बाद वो कहते हैं पुराने गुड़ के बारे में। पुराना गुड़ अर्थात जो छः महीने या एक साल से ज़्यादा पुराना हो। अब यह गुड़ नए गुड़ से कई गुना ज़्यादा गुणकारी है। अब बहुत बार ये गुड़ गुड़ शब्द सुन के थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा, इसलिए फिर से कहता हूँ कि जो पुराना गुड़ है वो नए गुड़ से कई गुना ज़्यादा फायदेमंद, लाभकारी या फिर गुणकारी है। कैसे? पुराने गुड़ के बारे में अष्टांग हृदय में वाग्भट ऋषि कहते हैं कि पुराना गुड़ हृदय के लिए सबसे अच्छे टॉनिक में से एक है। जी हाँ, अगर आपको हृदय संबंधित कोई भी बीमारी है तो उसमें पुराने गुड़ का सेवन करना आपके हार्ट के लिए ज़्यादा अच्छा है। हार्ट संबंधित कई सारे रोग होते हैं, उसमें से एक बीमारी ये होती है कि डर बहुत लगता है या पाल्पिटेशन होने लगता है, अचानक से दिल की धड़कनें बढ़ जाती है, डर बहुत लगता है, खास करके जिनका बीपी ब्लड प्रेशर लो रहता है, जिनका हार्ट हृदय कमजोर है या फिर जिनका इजेक्शन फ्रैक्शन जो हार्ट की पंपिंग की क्षमता है वो कम है, ऐसे सभी लोगों के लिए पुराना गुड़ खाना बहुत अच्छा है। आयुर्वेद में इसे पथ्य कहा गया है, अर्थात ये सभी लोगों के लिए यूजफुल है। खास करके अगर आपको डायबिटीज है, अगर आपको शुगर की बीमारी है तो भी आप पुराना गुड़ खा सकते हैं। जी हाँ, आयुर्वेद की बीमारी में अगर प्रमेह या फिर मधुमेह नाम के जो रोग हैं उसमें भी गुड़ खाने के लिए कहा गया है, क्योंकि उन सभी बीमारियों में गुड़ हमारे शरीर के लिए लाभकारी है। इसकी एक और प्रॉपर्टी बताते हुए वो कहते हैं कि यह अग्नि को मंद नहीं करता, अर्थात पचने में हल्का है। जो पुराना गुड़ होता है वो पाचन में हल्का होता है और अग्नि को बढ़ाता है, अग्नि जनन करता है, पुष्टिवर्धक है। अब नया गुड़ किसके लिए था? जिनकी पाचन अग्नि बहुत तेज है, जिनको बॉडी बनानी है। पर ऐसे लोग हैं जिनकी पाचन अग्नि भी कमजोर है, शरीर भी बनाना है, शरीर को ताकत भी देना है, अर्थात पुष्टि करनी है, पुष्टि जनन करना है, तो उन सभी के लिए पुराना गुड़ ज्यादा लाभकारी है। इसे आयुर्वेद में वीर्यवर्धक और वातनाशक कहा है। अभी फिलहाल हमने आयुर्वेद की वाजीकरक नाम की एक सीरीज शुरू की है, जिसमें कि जो भी वीर्य संबंधित या शुक्र संबंधित जितने भी रोग हैं उसके बारे में हमने यह लेक्चर सीरीज चालू की है। तो उसी में ये जो गुड़ है उसके भी हम आपको बहुत से फायदे आगे आने वाले उसमें बताएंगे कि शुक्र की बीमारी में आप कैसे उसका प्रयोग कर सकते हैं। आयुर्वेद में गुड़ को शुक्रजनक कहा है, अर्थात यह शुक्र को बढ़ाता है और वातनाशक है। अब ठंडियों में खास करके जब जोड़ों के दर्द, इन सब की समस्याएं बहुत बढ़ जाती है, कई लोगों को श्वास कांस की समस्या चालू हो जाती है, अर्थात सूखी खांसी आना या फिर श्वास लेने में तकलीफ होना, तो ऐसे सभी लोग जिन्हें जोड़ों का दर्द हो या फिर श्वास की संबंधी बीमारी हो या वायु से संबंधित कोई भी रोग हो, जैसे कि शरीर ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, बाल झड़ने लग जाते हैं, दांत कमजोर हो गए हैं, हड्डियों में से आवाज आती है, इन सभी बीमारियों के लिए गुड़ एक बहुत अच्छा आयुर्वेद में टॉनिक कहा गया है। अब गुड़ के इतने सारे फायदे जानने के बाद मॉडर्न में हम जाएंगे तो ये भी कह सकते हैं कि इसके अंदर फास्फोरस है, कैल्शियम है, आयरन है और कार्बोहाइड्रेट है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अब इतनी सारी चीज़ें बताने के बाद जानते हैं कि वात, पित्त और कफ के रोगों में गुड़ का प्रयोग कैसे कर सकते हैं। निघंटु रत्नाकर ने ऐसा कहा है, दोष त्रय क्षय कराए नमो गुणाय, अर्थात गुड़ को नमन किया है क्योंकि ये तीन के तीनों वात, पित्त और कफ तीनों को कंट्रोल करता है। अगर आपको गुड़ को वात के रोगों में यूज करना है तो गुड़ को सौंठ के साथ प्रयोग करना चाहिए। सुंठ, सौंठ या जिसे जिंजर भी कहते हैं, उसके साथ अगर आप गुड़ का प्रयोग करें तो वात से संबंधित जो रोग हैं उसमें गुड़ बहुत अच्छा काम करता है। जैसे कि पहले ही हमने कहा, चाहे वो जोड़ों का दर्द हो, श्वास का संबंधित कोई भी समस्या हो, रेस्पिरेटरी ट्रैक के जो डिसऑर्डर होते हैं, पेट में बहुत गैस या वायु बनती है, उन सारे लोगों में, या वात के जो 80 से ज़्यादा आयुर्वेद में रोग कहे गए हैं, उन सभी रोगों में गुड़ ज़्यादा लाभकारी है। अगर आप इसे सौंठ के साथ बनाकर प्रयोग करें तो आप क्या कर सकते हैं, छोटा सा गुड़ का टुकड़ा ले सकते हैं, उसमें एक चुटकी सौंठ डाल के उसकी आप छोटी छोटी गोली बना सकते हैं, अपने टिफ़िन में रख के आप इसे खा पी सकते हैं। श्वास की बीमारी में तो आप इसे गुड़ और सौंठ को सूंघ सकते हैं, स्मेल भी ले सकते हैं और इसे खा भी सकते हैं। तो श्वास या फिर वायु के संबंधित जितनी भी अस्सी बीमारियां हैं उसमें गुड़ और सौंठ का प्रयोग ज़्यादा लाभकारी है। अगर आपको इसे पित्त के रोगों में यूज़ करना है, गर्मी बहुत लगती है, शरीर में से ब्लीडिंग होती है कहीं से, या फिर दाह जलन होता है शरीर में, पित्त संबंधित कुछ समस्या बढ़ गई है जैसे कि जलन या फिर एसिडिटी हो रही है आपको, या फिर गर्मी बहुत लगती है, तो उसमें भाव प्रकाश निघंटु ऐसा कहते हैं कि इसे हरड़ के साथ यूज़ कीजिए। जी हाँ, अगर पित्त की समस्या है तो इसे हरड़ के साथ अल्प मात्रा में प्रयोग करने का है, क्योंकि गुड़ भी गर्म है और हरड़ भी गर्म है, दोनों गर्म है, फिर भी गुड़ का जो मधुर रस है, मीठा होने के कारण ये गर्मी को कंट्रोल करता है। कफ संबंधित रोगों में सर्दी, खांसी, दमा, अस्थमा, मोटापा, कोलेस्ट्रॉल बहुत बड़ा है, फैटी लीवर है, हाइपोथायराइड है, ऐसी बीमारियों में जिन्हें कफ बहुत होता है, ठंडी बहुत होती है, उन सभी समस्याओं में गुड़ को अदरक के साथ यूज़ करना चाहिए। अदरक आपके घर में आराम से आपको मिल जाएगा। अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, गुड़ का एक छोटा सा टुकड़ा बनाकर आप इसे खा लीजिए। खाने के बाद यूज़ कर सकते हैं गुड़ को दिन में दो से तीन बार, तो ये कफ संबंधित सभी रोगों में काम करेगा। तो वात, पित्त और कफ तीन के तीनों रोगों में गुड़ को अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाए तो यह तीन के तीनों दोषों के कारण होने वाले जो भी रोग हैं उन सभी पे कार्य करता है। इसीलिए तो भाव प्रकाश निघंटु ने इसे नमो गुणाय कहा है, अर्थात गुड़ को नमस्कार किया है। तो इस ठंडी के मौसम में जब हर जगह गुड़ आराम से बनेगा तो आप गुड़ जरूर खरीद लीजिए, ताज़ा गुड़ प्रयोग कीजिए अगर वजन बढ़ाना है, बॉडी बनानी है, ताकत बढ़ाना है तो, और पुराना गुड़ यूज़ कीजिए जो हमने पहले आपको फ़ायदे बताए हैं उसके लिए। गुड़ में ध्यान रखिए कि सफ़ेद गुड़ नहीं, पीला गुड़ नहीं, काला वाला गुड़ ही ज़रूर लेना है, क्योंकि सफ़ेद और पीले में केमिकल्स बहुत सारे होते हैं। और संभव हो तो गुड़ को थोड़ा स्टोर करके ले रख लीजिए, क्योंकि आयुर्वेद में तो तीन तीन साल पुराने गुड़ के बारे में वर्णन है। तो गुड़ जितना पुराना होगा आपके लिए उतना ज़्यादा लाभकारी होगा। और आयुर्वेद में पांच ऐसी औषधियाँ बताई गई हैं जो कि जो पुरानी होती है तो उनके कई ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ या फिर गुण बढ़ जाते हैं, उसमें से गुड़ या फिर jaggery एक है। तो ठंडियों में मीठे मीठे गुड़ का मज़ा लीजिए। और अभी मकर संक्रांति आएगी तो उसमें तो महाराष्ट्र में एक कहावत चलती है, तिल गुड़ खा गोड़ गोड़ बोला, अर्थात तिल और गुड़ खाइए और मीठा मीठा बोलिए। तो गुड़ का मजा लीजिए और तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।